बहुत बड़ी बड़ी उपलब्धियां हैं।
अब आपके मंत्रालय की अगर बात करें तो, और यहाँ लिखा भी है कॉमर्स एंड इंडस्ट्री, तो जब आपको ये मंत्रालय दिया गया था तो क्या आपने अपनी इच्छा जताई थी कि आप इस मंत्रालय में काम करना चाहती हैं, या प्रधानमंत्री ने आपको खुद ही अपनी मर्जी से ये मंत्रालय दिया आपकी काबिलियत और आपका ट्रैक रिकॉर्ड देखते हुए?
नहीं देखिए, मैंने देखिए मैंने कभी कोई इच्छा नहीं जताई है। माननीय प्रधानमंत्री जी ने अपने विवेक से जिसको जिस लायक समझा उसको दायित्व दिया, और हम तो एक सहयोगी की भूमिका में है। और मेरे लिए तो मैं समझती हूँ कि एक नया सा अनुभव है, एक पहली बार एक नया मंत्रालय है, तो मैंने कोशिश की। हमारे पीयूष गोयल जी मेरे कैबिनेट मिनिस्टर हैं, उनके लीडरशिप में हम लोगों ने काम किया। और मैं इतना ज़रूर कहूँगी कि इन दस वर्षों में हमारा जो एक्सपोर्ट का परिदृश्य है वो भी बदला है। एक ज़माने में हमारा जो एक्सपोर्ट 300 बिलियन डॉलर पे अटका रहता था, अगर मैं केवल वित्तीय वर्ष 2022-23 की बात करूं तो हमारा एक्सपोर्ट 767 बिलियन डॉलर हो गया। और इस वर्ष, अभी तो खैर वित्तीय वर्ष पूरा नहीं हुआ, लेकिन 2023-24 में अगर हम फरवरी तक के आंकड़े देखें तो 710 बिलियन डॉलर तो अभी पार कर चुका है। तो एक्सपोर्ट की दृष्टि से आज हमारे देश में हम कोशिश कर रहे हैं कि हर ज़िला एक निर्यात के हब के रूप में विकसित हो। डिस्ट्रिक्ट एज एक्सपोर्ट हब का हमारा इनिशिएटिव है। हम अपने एक्सपोर्ट की बास्केट का डाइवर्सिफिकेशन करें, नए उसमें उत्पाद और सर्विसेज को जोड़ें, और जो हमारी डेस्टिनेशंस हैं उसका भी डाइवर्सिफिकेशन हो। इसलिए एक होल ऑफ गवर्नमेंट अप्रोच के साथ काम करते हुए हम अपने एक्सपोर्ट प्रमोशन काउंसिल्स को, इंडस्ट्री एसोसिएशंस को, यहाँ की इंडियन मिशंस को मिनिस्ट्री के साथ इन्वॉल्व करके और स्टेट गवर्नमेंट्स को ऑन बोर्ड लेके ये कोशिश कर रहे हैं कि इस डाइवर्सिफिकेशन को हम अचीव कर सके, एक्सपोर्ट के आने वाले समय में फिगर्स हमारे बढ़ें।
ओके, अगर आपकी सरकार कॉमर्स इंडस्ट्री में, एक्सपोर्ट्स में, इकोनॉमी में इतना अच्छा कर रही है, तो पूर्व आरबीआई गवर्नर रघुराम राजन क्यों कह रहे हैं कि हाइप किया जा रहा है? मोबाइल मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग ही देख लीजिए, वो कहते हैं कि सारा तो इंपोर्ट करते हैं आप पार्ट्स, यहाँ सिर्फ असेंबल करते हैं आप।
देखिए ऐसा है, हम 14 सेक्टर्स में पीएलआई स्कीम लेकर आए, इसलिए लेकर आए कि हमारे देश के अंदर डोमेस्टिक मैन्युफैक्चरिंग बढ़े।
यस।
तो इसलिए अभी जो आप बात कह रहे हैं मोबाइल मैन्युफैक्चरिंग की, एक समय था कि हम चाइना, वियतनाम जैसे देशों से मोबाइल्स लेकर आते थे, इंडिया में एक्सपोर्ट करते थे। क्या आपको तरक्की नहीं दिखती कि आज देश के अंदर हम दुनिया के अंदर सेकंड बिगेस्ट मोबाइल मैन्युफैक्चरर बन चुके हैं? हाँ, ये ज़रूर है कि कुछ इंटरमीडिएट पार्ट्स, कुछ ऐसे रॉ मटेरियल्स जो अभी हमारे पास नहीं है वो हम लेकर आते हैं, लेकिन आप ये भी देखिए कि हम अपना प्रोडक्ट तैयार कर रहे हैं और हमारे एक्सपोर्ट के फिगर्स भी बढ़ रहे हैं। हमें इस पर भी ध्यान देना चाहिए कि इंटरमीडिएट्स और रॉ मटेरियल्स को लाकर अल्टीमेटली मैन्युफैक्चर हम अपने देश में कर रहे हैं, ये एक प्रगति का साइन है। और एक्सपोर्ट के जो फिगर्स हैं, फिगर्स आर फिगर्स, फिगर्स को आप झुटला नहीं सकते। तो जो भी हमारे थ्री हंड्रेड बिलियन डॉलर से हम seven sixty seven billion dollar पहुंच गए। अब ये आंकड़े हमने जादुई तरीके से कोई बना नहीं दिए।
तो रघुराम राजन को कुछ जवाब देना चाहती हैं?
मैं उनसे सिर्फ यही कह
वो ये कहते हैं कि वो ये कहते हैं हाइप है, ऐसा कोई इकोनॉमी इतना अच्छा नहीं कर रही है, मतलब अच्छा कर रही है, बहुत हाइप किया जा रहा है कि हम विश्व गुरु बन गए और ये हो गया और वो हो गया।
देखिए, एक, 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 हम लोग पढ़ते हैं ना कि एक ग्लास होता है, वो उसमें पानी भर के रखिए आप।
हाँ।
अब ये हमारा अपना नज़रिया होता है, हम उसको आधा भरा हुआ देखें, आधा खाली देखें। So this is all about the way you look at things. I can not force people to change their perceptions.
या राइट,
मैं सिर्फ इतना ही कह सकती हूँ कि आंकड़ों को आप झुटला नहीं सकते।
राइट,
दुनिया के अंदर अगर भारत की अर्थव्यवस्था आज पाँचवें नंबर पे पहुंची है तो ये ऐसा थोड़ी है कि ये भारत ने बस अपने मन से कोई हाँ, आंकड़े बना लिए।
आंकड़े बना लिए, राइट,
There has to be a basis to everything.
Okay. अब।